दोस्तों, यही noise की बिल्कुल सस्ती Budget calling watch और इसमें आपको मेटल बिल्ड, उसके बाद 100 sports mode, voice assistant, calculator और गेम जैसे तगड़े फीचर्स मिलने वाले हैं। और इस वॉच का नाम है noise कलर फिट थ्री। इसका प्राइस है मात्र बारह सौ निन्यानवे रुपये और इस प्राइस में इसको लेना वर्थ है या नहीं, सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB Tech vlog. Channel पर नए आए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर पसंद आए, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर इस तरह का बॉक्स दिया गया है जहाँ पर वॉच के डिज़ाइन बनी हुई मिल जाती है और काफ़ी सारे फीचर्स को हाईलाइट किया गया है। बाकी मेरे पास दो यूनिट है, एक है ब्लैक और एक है ग्रे। बाकी यहाँ पर मैं ग्रे को अनबॉक्स करता हूँ। तो बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले वॉच रखी हुई मिल जाती है, उसके बाद एक चार्जिंग केबल, उसके बाद noise के स्टिकर्स, यूज़र मैनुअल और वारंटी कार्ड दिया गया है। तो यही सारी चीज़ें बॉक्स में मिल जाती हैं। बाकी अब आते हैं वॉच की तरफ और इसको ऑन करते हैं और फ़ोन से पेयर करते हैं। बाकी इसमें noise फिट ऐप का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आप लोगों को पता है कि काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है और आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं। और इसको पेयर करना काफ़ी ईजी है, बस ऐप को ओपन करना है, उसके बाद जाना है पेयर your device पे और यहाँ पर वॉच आ जाएगी, इस पर टैप कर देना है और आसानी से वॉच पेयर हो जाएगी। और अगर आपको कॉलिंग फीचर यूज़ करना है तो आपको जाना पड़ेगा ब्लूटूथ सेटिंग में और वहाँ से भी वॉच को पेयर करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें सिंगल चिप का सपोर्ट नहीं मिलता है और आपको दो जगह पर पेयर करना पड़ेगा। वैसे इसकी कनेक्टिविटी अच्छी है और मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। बाकी अब आते हैं वॉच की तरफ और सबसे पहले इसकी बिल्ड और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर कुछ इस तरह की वॉच मिल जाती है जो कि देखने में काफ़ी मस्त लगती है और इसका साइज़ बहुत बड़ा नहीं है तो पतली रिस्ट वाले भी इसको पहन सकते हैं, जो कि मुझे अच्छा लगा। बाकी यहाँ पर एक बटन दी गई है और काफ़ी मिनिमल से डिज़ाइन है और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम है, क्योंकि यहाँ पर आपको मेटल फ्रेम मिल जाता है और जो बैक पैनल है वो प्लास्टिक का दिया गया है। और इसका जो स्ट्रैप है वो काफ़ी यूनिक है, हालांकि है ये सिलिकॉन स्ट्रैप, बट इसमें आपको इस तरह का पैटर्न दिया गया है जो कि दिखने में मस्त लगता है। और इसका साइज़ है ट्वेंटी टू एम एम, बाकी रिप्लेसेबल स्ट्रैप है तो आप चेंज भी कर सकते हैं। तो डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है प्राइस को देखते हुए। और इसमें I P sixty seven की रेटिंग दी गई है जो कि प्राइस को देखते हुए सही है और आप लगभग एक मीटर गहरे पानी तक यूज़ कर सकते हैं इसको। बात करें इस वॉच के डिस्प्ले की तो यहाँ पर one point eight five inches की डिस्प्ले दी गई है जो कि एक टी एफ टी पैनल है और इसमें two forty into two eighty six pixels का रेजोल्यूशन दिया गया है। तो डिस्प्ले काफ़ी हद तक शार्प है और ब्राइटनेस की बात करें तो इसमें फाइव फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस दी गई है। तो डिस्प्ले अच्छी खासी ब्राइट है और आप आउटडोर में यूज़ कर पाएंगे इसको। हालांकि बेजल की बात करें तो यहाँ पर नीचे साइड में आपको थोड़े से ज़्यादा बेजल देखने को मिल जाते हैं, जो कि अगर आप डार्क वॉलपेपर लगाते हैं तो ये उतने फील नहीं होंगे। तो बेजल आपको थोड़े से ज़्यादा इसमें मिलते हैं। और इस वॉच का रेस्ट भी काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, रिस्पॉन्सिव है। तो जैसे ही फ्रंट को टेस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी। बाकी वॉचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको बिल्ट इन सिक्स वॉचेस मिल जाते हैं वॉच में और आप अपना फ़ोटो भी लगा सकते हैं। क्वालिटी काफ़ी बढ़िया आती है। एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पर आपको हंड्रेड प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया है, बट यहाँ पर आपको जो वॉच फेस कलेक्शन मिलता है वो डा फिट ऐप वाला मिलता है, आपको noise फिट वाला नहीं मिलता है, जो कि मुझे थोड़ा अजीब लगा।
बात करें इस वॉच के फीचर्स की तो चलते हैं इसकी मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर noise हेल्थ में जाएंगे तो यहाँ पर एक्टिविटी, उसके बाद हार्ट रेट, स्लीप ट्रैकिंग और ब्लड ऑक्सीजन का फीचर दिया गया है। उसके बाद स्पोर्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको हंड्रेड स्पोर्ट्स मोड मिलने वाले हैं, जिसमें वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग, योगा काफ़ी सारे मोड्स दिए गए हैं और कोई भी कमी नहीं है। उसके बाद मैसेजेस में जाएंगे तो यहाँ से नोटिफिकेशन देख सकते हैं और इसमें इंग्लिश के साथ साथ हिंदी का भी सपोर्ट दिया गया है, जो कि अच्छी बात है। उसके बाद noise बज में जाएंगे तो यहाँ पर रिसेंट कॉल हो गया, डायल पैड और कॉन्टैक्ट्स का फीचर दिया गया है और इसमें एट कॉन्टैक्ट्स को आप सिंक कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर वेदर फोरकास्ट, जहाँ पर आपको लगभग सात दिन का वेदर शो हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पर कैमरा कंट्रोल और म्यूजिक कंट्रोल का फीचर दिया गया है, बट यहाँ पर वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। उसके बाद यहाँ पर क्लॉक में चलते हैं तो आपको स्टॉप वॉच, उसके बाद अलार्म और टाइमर का फीचर दिया गया है। बाकी यहाँ से आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वॉइस असिस्टेंट और आपको दो गेम दिए गए हैं जिसको खेलकर आप टाइम पास कर सकते हैं। पहला है फ्लॉपी बर्ड और दूसरा है हैमस्टर। तो दो गेम आपको इसमें मिल जाते हैं। बाकी आपको सेटिंग मिल जाती है और यहाँ पर कैलकुलेटर का सपोर्ट भी दिया गया है, तो इस पर आप कैलकुलेशन कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। बाकी अब चलते हैं सेटिंग में, तो यहाँ पर वॉच फेस, उसके बाद वाइब्रेशन रिंग, ब्राइटनेस हो गया, about, power off, reset, restart, उसके बाद यहाँ पर फाइंड फोन का फीचर मिल जाता है और यहाँ पर ऐप क्यूआर कोड और कंट्रोल सेंटर में जाएंगे तो यहाँ पर टॉर्च का फीचर भी दिया गया है। तो देखा जाए तो यहाँ पर आपको अच्छे खासे फीचर्स मिल जाते हैं प्राइस को देखते हुए। और एक्यूरेसी की बात करें तो इस वॉच ने डिसअपॉइंट नहीं किया। सबसे पहले इसके पेडोमीटर की बात करें तो यहाँ पर मैंने हंड्रेड स्टेप्स लिए और इसने हंड्रेड एंड फोर काउंट किए। उसके बाद मैंने उसी को कंटिन्यू किया और टू हंड्रेड स्टेप्स लिए और इसने टू हंड्रेड एंड फोर काउंट किए। तो इसका स्टेप काउंटर काफ़ी हद तक एक्यूरेट आया। उसके बाद हार्ट रेट की बात करें तो इसका हार्ट रेट काफ़ी अच्छे से वर्क करता है और काफ़ी एक्यूरेट लगा मुझे। मैंने इसको ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया और देख सकते हैं रीडिंग आप लोगों के सामने है। बाकी एसपीओ की बात करें तो ये उतना रिलायबल नहीं होता है और यहाँ पर रीडिंग थोड़ा सा ऊपर नीचे आ रही थी। उसके बाद स्लीप ट्रैकिंग इसकी एक्यूरेट नहीं है और ब्रीदिंग एक्सरसाइज आप इससे कर सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर एक्यूरेसी ठीक ठाक है प्राइस को देखते हुए और इसका पेडोमीटर और हार्ट रेट आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और कॉलिंग वॉच है तो यहाँ पर बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर दिया गया है और स्पीकर काफ़ी मस्त है, तो आराम से आप इससे बात कर सकते हैं। और कॉल आने पर आप कॉल को कट कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं और यहाँ पर कॉल स्विच का फीचर भी दिया गया है। बाकी स्पीकर की आवाज़ मैं आप लोगों को सुना देता हूँ।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G प्लस अब लाइव है। प्रीपेड संबंधित जानकारी के लिए एक दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर।
तो स्पीकर काफ़ी क्रिस्प आपको मिल जाता है इसमें। और इसके यूआई की बात करें तो यूआई अच्छा है बट बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं है। और आप लोगों को पता है कि noise की वॉचेस में तीन तरह के यूआई आते हैं। एक तो है noise का सिग्नेचर यूआई जो कि काफ़ी मस्त होता है। उसके बाद दूसरा है नया यूआई जो कि noise की नोवा वॉच में देखने को मिला था और नया नया लॉन्च हुआ है। बाकी तीसरा है इस तरह का यूआई जो कि noise की बजट वॉचेस में आता है। तो यहाँ पर ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो नोटिफिकेशन देख पाएंगे और इसका नोटिफिकेशन पैनल थोड़ा सा अटकता है। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दिया गया है।
लेफ्ट से स्वाइप करने पर आपको कुछ शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी राइट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको मेन्यू मिल जाती है जहाँ पर सारे फीचर्स दिए गए हैं। और डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर पाएंगे कुछ इस तरह से। बाकी बटन को प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ और ऑन कर सकते हैं। तो इस तरह का यूआई दिया गया है इसमें। और रही बात इसके बैटरी बैकअप की, तो इसमें 260 एम एच की बैटरी मिल जाती है और अप टू सेवन डेज का बैटरी बैकअप मिलने वाला है। लेकिन अगर आप कॉलिंग फीचर यूज़ करेंगे तो आपको दो दिन का ही बैटरी बैकअप मिलेगा इसमें, जो कि ठीक ठाक है। आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो इसका जो लॉन्च प्राइस है वो है बारह सौ निन्यानवे रुपये, मतलब तेरह सौ रुपये। और प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया वॉच है। बाकी बाद में इसका प्राइस बढ़कर हो जाएगा दो हज़ार रुपये और दो हज़ार में इसको लेना बिल्कुल बेवकूफ़ी है। तो अभी के हिसाब से देखा जाए तो भाई अच्छी वॉच है और आप लोग ले सकते हैं। कमी की बात करें तो यहाँ पर मुझे एक सबसे बड़ी कमी लगी और वो है इसका स्क्रीन ऑफ टाइम। यहाँ पर आप इसको सेट नहीं कर सकते हैं और डिस्प्ले बहुत ही जल्दी ऑफ हो जाती है, जो कि काफ़ी इरिटेट करती है। तो यही मुझे इसमें एक कमी लगी। बाकी प्राइस को देखते हुए अच्छी वॉच है और आप लोग चाहें तो ले सकते हैं। बाकी इसमें आप लोगों को छः कलर्स मिलने वाले हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स हैं और ये फ्लिपकार्ट और noise की वेबसाइट पर आप लोगों को मिल जाएगी। और बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और वॉच कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।